मेरा नाम रेशमा है, मैं बिहार दरभंगा की रहने वाली हूँ। एक दिन मेरे पास कॉल आया, हम आपको एक रात के 5 लाख रुपए देंगे, लेकिन जो हम बोलेंगे वह करना होगा। मैं तो पहले सोच में पड़ गई, हाँ करूँ या ना करूँ, लेकिन घर की हालत देखकर मैंने हाँ कर दिया और बोला, काम क्या करना होगा? सामने वाला बोला, आपको बता दिया जाएगा। ठीक अगले दिन उन्होंने मुझे एक बड़े से आलीशान घर के सामने बुला लिया, जो मेरे घर से 5 किलोमीटर दूर था। आप मेरी धड़कनें और तेज होने लगीं, ये लोग मुझसे क्या करना चाह रहे हैं? तभी उनमें से ही व्यक्ति बोला, इस आलीशान घर के अंदर एक अकेला आदमी रहता है जिसकी उम्र 35 साल है। अगर तुमने उसको खुश कर दिया तो हम आपको RS 5 lakh रुपए दे देंगे। मैं समझ नहीं पा रही थी ये बोलना क्या चाह रहे हैं, लेकिन मुझे अपने घर की गरीबों का ख्याल बार बार आ रहा था। ठीक अगले दिन रात को 10 बजे इन्होंने मुझे उसे आलीशान घर के अंदर पहुंचा दिया और उसे कमरे में ले गए, जिस कमरे में वह लड़का अकेला सोया हुआ था, और बाहर से कुंडी लगा दी। मैं घबरा गई, यह सब क्या हो रहा है? मैं धीरे धीरे लड़के की तरफ बढ़ने लगी। लड़का बहुत ही ज्यादा सुंदर था और रंग उसका चांद की तरह सफेद था। मुझे रहा नहीं गया, मैं भी उसके करीब जाकर खड़ी हो गई, लेकिन वह तो आसमान की तरफ ही देखे जा रहा था। न वह बोल रहा था न हिल रहा था। तभी मेरी ओर देखते हुए उसकी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी यह बोलना क्या चाह रहा है। तभी उसने मुझे आंखों से इशारा किया। वह दीवार पर एक स्त्री की पिक्चर लगी थी जिस पर एक भी कपड़ा नहीं था। मैं समझ गई यह मुझे वैसे देखना चाहता है। मैंने धीरे धीरे करके कपड़े रख दिए और मैं सो गई। सुबह होते ही मेरा बदन पूरा टूटा हुआ था, सर में दर्द हो रहा था और वह लड़का मुस्कुराकर आंखों से इशारा करने लगा, जैसे कि वह मुझसे खुश है और वह बहुत कुछ मुझे बताना चाहता है। मुझे उसकी मासूमियत पे बहुत रहम आ रहा था, लेकिन मुझे 5 लाख की सख्त ज़रूरत थी। ठीक 11 लाख वह दोनों लोग दरवाज़ा खोलकर कमरे में आ गए और लड़के के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर समझ गए, तुमने इसकी सेवा कर दी। मैंने हाँ कर दिया। वह बोले, हम आपके काम से बहुत खुश हैं और मुझे RS 5 lakh रुपए दे दिए और मुझे यहाँ से जाने वह कहा। और जैसी मैं बाहर जाने लगी तो पीछे से आवाज़ करने लगे, तुम्हारी ज़रूरत फिर पड़ेगी तो आ जाना। मैं RS 5 lakh रुपए लेकर सीधा अपने घर आ गई और बहुत ही ज़्यादा खुश और दुखी हो रही थी कि मेरी गरीबी भी दूर हो रही है, लेकिन अपने आप को शीशे में देखकर बहुत दुखी भी हो रही थी, यह मैं क्या कर गई। ये सिलसिला काफ़ी दिनों तक चलता रहा। इन लोगों को मेरी ज़रूरत जब भी पड़ती ये मुझे बुला लेते। एक रात की बात है, रात 2 बजे उसे लड़के की आवाज़ वापस आ गई और वह बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया और मुझे अपने गले से लगा लिया और बोला, ये सब लोग मुझे मारना चाहते हैं और तुम्हारी हर पिक्चर इन्होंने रिकॉर्ड कर रखी है, जिससे आने वाले टाइम में ब्लैकमेल कर सकें। तभी मैं उसे लड़के से बोली, तुम सुन भी सकते हो? लड़का मुस्कुराकर बोला, मेरे को सब समझ में आता है, बस मेरी आवाज़ नहीं आती, जो आज आ गई है।
लड़के ने उसको शादी का ऑफर दिया और कहा, शादी के बाद यह सब कुछ तुम्हारा ही होगा। मैं भी फट से हाँ कर दिया और हम दोनों ने अगले दिन किसी मंदिर में जाकर शादी कर ली। जब ये बात इन दोनों को पता लगी तब तक हम सारी खबर पुलिस वालों को बता चुके थे। पुलिस वालों ने इन दोनों को गिरफ्तार कर दिया और जेल में डाल दिया। अब हम दोनों लोग खुशी खुशी रहने लगे। आज की मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय दें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले, जिससे नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए और भी मनोरंजन स्टोरियां ला सकूं। आप सबका दिन शुभ रहे।